Saif Ali Khan से Padma Shri अवार्ड वापस ले लेना चाहिए। सैफ नहीं डिजर्व करते Padma Shri. एक बार फिर से इन्वेस्टिगेशन होगी सैफ अली खान की Padma Shri को लेकर। पिछले एक हफ्ते से मीडिया में इस तरह की खबरें हेडलाइंस बनी हुई हैं, लेकिन अब इन खबरों को लेकर सैफ अली खान का मीडिया के सामने आया है क्लैरिफिकेशन। एक पेपर को दिए इंटरव्यू में सैफ ने कहा है, Are they rethinking my Padma Shri because I did Humshakals? जी हाँ, सैफ ने इस बात में अपना सेंस ऑफ ह्यूमर ऐड करते हुए controversy को बहुत लाइटली लिया। इसी के साथ साथ हर इशू पर खुलकर बोलने वाले सैफ ने पेपर को बताया कि डेफिनेटली अगर उनसे अवार्ड वापस लिया जाता है तो ये पेनफुल होगा। I agree that a punch up is not what we expect from a Padma Shri, but to take the honour away without proving that fact is a bit extreme. Let the court decide who is to blame first. वैसे आपको बता दें कि थर्सडे को होम मिनिस्ट्री ने मीडिया के सामने क्लैरिफिकेशन दिया है कि सैफ अली खान से Padma Shri अवार्ड वापस लेने का उनका कोई प्लान नहीं है। बता दें ये बवाल इसीलिए शुरू हुआ क्योंकि एक आरटीआई एक्टिविस्ट ने कंप्लेंट फाइल की है कि सैफ अली खान ये अवार्ड डिजर्व नहीं करते हैं। जो भी हो, लेकिन जिस तरह से अब इस इशू पर सैफ अली खान का बयान सामने आया है, उससे इतना तो क्लियर हो गया है कि छोटे नवाब अब अच्छी तरह जानते हैं कि कंट्रोवर्सीज को कैसे हैंडल किया जाए। Bureau report, Zoom, Mumbai.